घर में फंक्शन था तो खूब सारी सब्जियां बच गई हैं। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज हम अपने किचन में बनाएंगे चार तरह के पाउडर, अदरक का पाउडर, लहसुन का पाउडर, टमाटर का पाउडर और हरी मिर्ची का पाउडर। ये पाउडर जनरली लोकल मार्केट में नहीं मिलते हैं और इन्हें ऑनलाइन मंगाना काफ़ी महंगा पड़ता है। और इसमें भी टमाटर का पाउडर बनाना तो बहुत ज़्यादा टफ होता है, क्योंकि जब भी इसे सुखाने के लिए डालते हैं इसमें फंगस लग जाती है। परंतु आज हम इसे एक नई ट्रिक के साथ बनाएंगे तो इसे भी हम आसानी से तैयार कर लेंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इन पाउडर्स को बनाना। सबसे पहले हम बनाएंगे हरी मिर्ची का पाउडर। इसे बनाने के लिए हमने हरी मिर्ची को धोकर बारीक बारीक काट लिया है और इसे सूखने के लिए दो से तीन दिन तक धूप में रख देंगे। अदरक का पाउडर बनाने के लिए हमने अदरक को अच्छे से साफ करके छील लिया है और अब एक ग्रेटर लेकर उसकी जो सबसे बड़ी वाली साइड है उससे इसको ग्रेट कर लेंगे। सारे अदरक को ग्रेट कर लिया है। अब इसे भी सूखने के लिए तीन से चार दिन तक धूप में रखेंगे। लहसुन का पाउडर बनाने के लिए हमने लहसुन की कलियों को अलग-अलग करके गीले कपड़े से अच्छे से पोंछकर छील लिया है। बाज़ार में जो पाउडर मिलता है वो बहुत ज़्यादा सफ़ेद कलर का होता है, क्योंकि जो लहसुन का पाउडर बाज़ार में मिलता है वो छिलकों को साथ में पीसकर बनाया जाता है, परंतु हमने छिलकों को अलग कर दिया है। इन लहसुन की कलियों को मिक्सी में डालकर इनका पेस्ट बना लेंगे। अब एक प्लेट में बिछाएंगे बटर पेपर और सारे पेस्ट को इस पर फैलाकर तीन से चार दिन के लिए धूप में अच्छी तरह सुखा लेंगे। सूखने को तो ये छाया में भी सूख जाएगा, परंतु छाया में सुखाने पर टाइम ज़्यादा लगेगा और इसका कलर है वो डार्क हो जाएगा। प्याज का पाउडर बनाने के लिए प्याज को हमने छील कर धो लिया है और अब इनकी जो आइज़ हैं इन्हें निकाल देंगे, क्योंकि ये खाने के लिए सही नहीं होती। और अब इन्हें लंबे और पतले पतले टुकड़ों में काट लेंगे। है। अब इन्हें भी टिश्यू पेपर पर फैलाकर धूप में तीन से चार दिन तक अच्छे से सुखा लेंगे। टमाटर का पाउडर बनाने के लिए टमाटर को रफली चॉप कर लिया है और अब इसे मिक्सिंग जार में डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। टमाटर को बीट करके उसका पेस्ट बना लिया है। अब इसे डालेंगे एक कढ़ाई या पैन के अंदर और इसे चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक इसका पानी अच्छे से नहीं सूख जाता। टमाटर के पेस्ट को अच्छे से भूनकर उसके पानी को कम्प्लीटली सुखा लिया है। अब स्टील की एक प्लेट लेंगे और उसमें थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल डालकर उसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे।
अब टमाटर के पेस्ट को इसमें डालकर ऐसे पतला पतला बिछा देंगे। अब इसे भी कम्प्लीटली ड्राई होने तक तीन से चार दिन तक धूप में सुखा लेंगे। चार से पाँच दिन हो चुके हैं और सभी चीज़ें अच्छे से सूख चुकी हैं। देखिए कितनी क्रिस्प हो गई हैं। इन्हें हमने अच्छे से धूप में सुखा लिया है। अब सभी चीज़ों को मिक्सी में पीसकर छलनी से छान लेंगे।
तो लीजिए, तैयार हो चुके हैं हमारे पाँचों मसाले, यानी कि अदरक, प्याज, लहसुन, टमाटर और हरी मिर्च का पाउडर। इन्हें बनाना थोड़ा सा मेहनत का काम है, परंतु ये आपके काम को बहुत आसान कर देंगे। इसका यूज़ आप कहीं भी कर सकते हैं, जैसे स्नैक्स में, सीजनिंग में या फिर ग्रेवी बनाने में। इससे जो ग्रेवी बनेगी वो बहुत ही कम घी या तेल में बनेगी और आपका समय भी बहुत बचाएगी। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और यदि ये तरीका पसंद आया हो तो मैं इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दें। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.